जी हाँ दोस्तों, आपने सही सुना है, छः रूम का डिज़ाइन, वो भी 30 बाई 40 में आपको यूट्यूब पर कहीं नहीं मिलेगा और वो भी स्पेशियस साइजेस में। तो हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में ज़्यादा टाइम आपका नहीं लिया जाएगा, फटाफट मैं आपको समझाऊंगा। आज की इस वीडियो में जो मैं आपके लिए लेकर आया हूँ 30 फीट बाई 40 फीट के प्लॉट में house plan for rental purpose, बहुत ही सुंदर डिज़ाइन है और यूजफुल डिज़ाइन है। आप लोग भी देखोगे तो बोलोगे क्या डिज़ाइन बनाया है। दोस्तों इसमें जो रिक्वायरमेंट है वो है हमारी आरकेटी की, मतलब जितने ज़्यादा से ज़्यादा हो सके एक रूम, उसके साथ में एक टॉयलेट और के फॉर किचन, यानी कि किचन के लिए सिर्फ सिर्फ हमें स्लैब देनी है, ना कि प्रॉपर किचन बनानी है। उसके बाद हमें एक स्टेयरकेस डिज़ाइन करनी है और बाकी इस प्लॉट के तीनों साइड में हम विंडो दे सकते हैं क्योंकि यहाँ पर क्लाइंट का अपना ही प्लॉट का स्पेस बचा हुआ है। ठीक है, तो चलिए दोस्तों टाइम वेस्ट ना करते हुए सबसे पहले मैं आपको लेकर चलता हूँ डिज़ाइन। तो दोस्तों जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हो, मैंने यहाँ पे ये 30 फीट बाई 40 फीट के प्लॉट में सिक्स रूम का डिज़ाइन, जी हाँ दोस्तों आपने सही सुना है, छः रूम का डिज़ाइन, वो भी 30 बाई 40 में। देखो एक दो तीन चार और पाँच और छः। दोस्तों छः रूम का डिज़ाइन आपको यूट्यूब पर कहीं नहीं मिलेगा और वो भी स्पेशियस साइजेस में आपको मैं अभी समझाऊंगा थोड़ी देर में। उससे पहले फ्रेंड्स आप लोगों की एक क्वेरी थी, आपने बोला था कमेंट्स में कि यहाँ पर वेंटिलेशन गैप शो नहीं किया है। दोस्तों मैंने सिर्फ यहाँ पे थर्टी बाई फोर्टी का ही बिल्टअप एरिया शो किया है। आप अपने प्लॉट के हिसाब से इसको मैनेज कर सकते हैं, जैसे कि आपका प्लॉट कुछ भी हो सकता है, थर्टी फाइव बाई सिक्सटी हो सकता है, थर्टी फाइव बाई सेवेंटी हो सकता है, फोर्टी बाई सिक्सटी हो सकता है। तो देखिए इस तरह से यहाँ पर ये ventilation gap with boundary wall मैंने आपको दिखा दिया है। यहाँ पर आप चारों साइड में विंडोज़ दे सकते हैं। चलिए ये बात हुई वेंटिलेशन की। अभी मैं आपको इस प्लान को समझाता हूँ। सबसे पहले हम घर में एंट्री के लिए जाएंगे तो एमडी यहाँ पर आपको मिलता है चार फुट का, एमडी मतलब मेन डोर। उसके बाद जैसे आप एंटर करेंगे राइट में आपको यहाँ पर ये सीढ़ियाँ मिल जाती हैं और सीढ़ियों की लैंडिंग के नीचे आपको एक टॉयलेट मिल जाता है। साइज आप लोग देख सकते हो। टॉयलेट का वेंटिलेटर हमने फ्रंट में दिया हुआ है। जैसे आप आगे बढ़ते हैं आप राइट साइड में इस रूम में एंटर करेंगे, 11 फीट 4.5 इंचेस बाई 9 फीट 1.5 इंचेस का है। रूम में यहाँ पर बैक साइड में विंडो दी गई है रोशनी के लिए और ये वाला टॉयलेट इस रूम के साथ अटैच है। नेक्स्ट इस रूम में हमने यहाँ पर स्लैब डाली हुई है किचन की, ये गैस है और ये सिंक है जैसी रिक्वायरमेंट थी। उसके बाद इनको वेंटिलेशन कहाँ से देंगे, ये विंडो दी गई है और बीच में यहाँ पर कॉरिडोर में हमने ये जाल डाला हुआ है। दोस्तों आप लोग देख सकते हो ये स्टार्ट टू एंड आपको ये एक बड़ा कॉरिडोर यहाँ से यहाँ तक का, देखिए ये वाला ये एक बड़ा कॉरिडोर आपको मिल जाता है। ठीक है, नेक्स्ट अभी हम जाएंगे लेफ्ट साइड वाले रूम में। साइज आप लोग देख सकते हो 11 फीट 10.5 इंचेस बाय 9 फीट का है। उसके बाद फ्रंट में आपको बेडरूम में वेंटिलेशन मिल जाता है। यहाँ पर आपको ये स्लैब मिल जाती है गैस और सिंक के लिए। और फ्रेंड्स जितना स्पेशियस हम बना सकते हैं, जो चीज़ यूजफुल की जा सकती है उतनी हमें करनी चाहिए अपने डिज़ाइन में। जैसे कि हमें यहाँ पर छोटी सी अलमारी की ज़रूरत थी तो हमने यहाँ पर डाल दी, जगह वेस्टेज होने से बच गई। नेक्स्ट इस रूम का टॉयलेट यहाँ पर देख सकते हो, ये अटैच टॉयलेट है, पाँच फीट नौ इंच बाई पाँच फीट का, काफ़ी स्पेशियस साइज है, कोई दिक्कत नहीं है।
नेक्स्ट आप लोग आगे चलते हैं तो आपको ये वाला टॉयलेट मिल जाता है, सेम साइज है आप लोग देख सकते हो, बट ये टॉयलेट किसके लिए है, क्योंकि ये रूम से अटैच तो है नहीं, अभी मैं आपको समझाऊंगा। नेक्स्ट जैसे ही आप कॉरिडोर में आगे चलते हो तो यहाँ पर ये वाला रूम आपको मिल जाता है, ये वाला, ठीक है। इस रूम में आपको यहाँ पर ये गैस सिंक मिल जाती है, यहाँ पर ये विंडो मिल जाती है वेंटिलेशन के लिए, यहाँ पर एक अलमारी मिल जाती है। अब इस रूम में टॉयलेट तो है नहीं, तो देखिए ये वाला टॉयलेट जो है वो इस रूम के लिए दिया जाएगा। हालांकि अटैच नहीं है पर रिक्वायरमेंट्स हमारी यहाँ पर पूरी हो रही है, जगह वेस्टेज नहीं करनी है बिल्कुल भी। नेक्स्ट हम आगे चलेंगे तो सेम आपको यहाँ पर मिल जाता है 11 फीट 10.5 इंचेस बाई 9 फीट का साइज। यहाँ पर लेफ्ट में आपको स्लैब मिल जाती है, ये विंडो दी गई है रूम में वेंटिलेशन के लिए, साथ में यहाँ पर आपको ये अटैच टॉयलेट मिल जाता है रूम के साथ में। नेक्स्ट आप आगे चलेंगे, आपको एक और कॉरिडोर में जाल दे दिया गया है वेंटिलेशन के लिए। नेक्स्ट आप आगे चलेंगे, यहाँ पे रूम का साइज आप लोग देख सकते हैं, स्लैब हो गई, ये विंडो हो गई, रूम के साथ में ये अटैच टॉयलेट है। नेक्स्ट आगे चलेंगे, राइट साइड में 11 बाई 10 का आपको रूम मिल जाता है, साथ में आपकी स्लैब है, ये आपको यहाँ पर मिडल में हमने टॉयलेट डाल दिया है, बैक साइड में इसका वेंटिलेशन होगा। देखिए फ्रेंड्स, काफ़ी अच्छा डिज़ाइन है 30 फीट बाई 40 फीट के प्लॉट में, वो भी 6 रूम के साथ में। और अगर इसके ऊपर भी आप फ्लैट बनाते हैं तो 6 रूम और मिलेंगे आपको। मात्र 2 मंजिल में आपको 12 रूम मिल जाते हैं, लेकिन अगर आपका फ्लैट 3 मंजिल का है तो 18 और 4 मंजिल का है तो सोचिए दोस्तों 24 कमरे आपको मिल जाते हैं। तो कितनी अर्निंग यहाँ पर हो सकती है इस मात्र 30 फीट बाई 40 फीट के डिज़ाइन से। दोस्तों आपको डिज़ाइन कैसा लगा प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा, मैं आपका वेट करूंगा और आपका रिप्लाई भी करूंगा। चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye bye.